भाजपा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी के लिए कर्नाटक के मंत्री और कांग्रेस नेता शिवराज तंगदागी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। कांग्रेस नेता ने ये टिप्पणी कोप्पल में एक चुनावी रैली के दौरान की थी। शिवराज एस तंगदागी ने कहा था कि वो यानी भाजपा अब अपने चुनाव अभियान के साथ आ रहे हैं, उन्हें शर्म आनी चाहिए। अब वो किस मुंह से वोट मांग रहे हैं। उन्होंने दो करोड़ नौकरियों का वादा किया था, क्या उन्होंने किसी को नौकरी दी है? यदि युवा रोजगार मांगते हैं तो भाजपा उनसे पकौड़ा बेचने के लिए कहती है, तो भाजपा को शर्म आनी चाहिए। फिर भी अगर छात्र मोदी-मोदी करते हैं तो उन्हें थप्पड़ मारा जाना चाहिए। वहीं भाजपा ने लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की संबंधित धाराओं के तहत शिवराज तंगदागी के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराई है और उन पर युवा मतदाताओं को डराने का आरोप लगाया है। BJP ने चुनाव आयोग से कहा है कि तंगदागी के इस बयान से युवाओं में डर पैदा हो सकता है और वो मतदान से दूर रह सकते हैं। भाजपा ने शिवराज तंगदागी की टिप्पणियों को आचार संहिता का उल्लंघन बताते हुए कहा है कि उन्हें चुनाव प्रक्रिया से और कांग्रेस के पक्ष में प्रचार करने से रोका जाना चाहिए।
एक चिर युवा को स्थापित करने के लिए, अपने पार्टी के युवराज को स्थापित करने के लिए, जनता और जनता में भी जो नवयुवक है, जो नव मतदाता है, उनको मारने की, उनको धमकी देने की बात आज कांग्रेस पार्टी के मंत्री ने की है। तो मैं पूछना चाहता हूं कि क्या उस पर कार्रवाई करेगी कांग्रेस पार्टी? क्या सिद्धरमैया जी इस पर कार्रवाई करेंगे? क्या खड़गे जी इस पर कार्रवाई करेंगे? क्या प्रियंका जी, राहुल जी इस पर कार्रवाई करेंगे? आज जिस प्रकार की यह भाषा बोली गई है, जिस प्रकार की यह धमकी दी गई है, पहले कर्नाटका की सरकार ने युवकों को धोखा दिया, उनको दिए गए वादे पूरे नहीं किए और अब उन्हें मारने पीटने की बात कर रही है। तो देश के युवा और खास करके कर्नाटका के युवा इसका सूद समेत जवाब चुनाव के दौरान जरूर देंगे।